Next question. Question says a square loop A B C D carrying a current I, uh, is placed near a coplanar, uh, is placed near and coplanar with a long straight conductor XY carrying a current capital I. सवाल है next, uh, net force on the loop will be, और चार ऑप्शन अपने को दिए हुए हैं। अगेन सिंपल सवाल है, uh, बेसिक्स पे जाएगा। सो, ये अपनी एक वायर है जिसके अंदर कैपिटल current I है, इसको नाम आपने X Y दिया हुआ है। यहाँ पे आपका एक लूप रखा है, uh, इस लूप को हमने नाम दिया है A B C D. सो ए यहाँ से चालू हो रहा है, ये ए बी सी और डी, और इस लूप में इस डायरेक्शन में ऐसे ऐसे आपका करंट स्मॉल आई ऐसे फ्लो कर रहा है, राइट। हाँ, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इस पर करंट फ्लो कर रहा है। डायमेंशन जो दिए हैं, डायमेंशन हैं कि ये वाला डिस्टेंस आपका है एल बाई टू और ये डिस्टेंस आपका यहाँ से यहाँ तक, अ, स्क्वायर लूप जो है उसकी लेंथ एल है, राइट। सो हमें बताना है इस लूप के ऊपर कितना करंट होएगा। नाउ ये बात हमने पढ़ी हुई है, ये बात हम जानते हैं कि अगर आपका एक लूप है उसको हमने यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया तो उसके ऊपर नेट फोर्स जीरो आएगा, लेकिन इस केस में यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड नहीं है तो आपका फोर्स जीरो नहीं होगा। इनफैक्ट चार आंसर में जीरो नहीं भी है। अगर कुछ स्टूडेंट यहाँ पे गलती करते हैं कि वो आधे अधूरे कॉन्सेप्ट उनको पता होते हैं, वो स्क्वायर लूप है फोर्स जीरो हो जाएगा, नहीं, वो फोर्स जीरो होएगा आपका जब आपका हाँ, मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म है। इस वाले केस में यहाँ पे इस वायर की वजह से यहाँ पे और यहाँ पे आपकी मैग्नेटिक फील्ड अलग-अलग होएगी तो आपका फोर्स सेम नहीं आएगा, ऑलराइट, इसलिए ज़ीरो नहीं होएगा। नाउ इस केस में हम ये कहते हैं कि आपकी दो वायर जो हैं उन दो वायर में मान लीजिए करंट आपका आई वन आई टू है, सो यहाँ पे फोर्स पर यूनिट लेंथ को हम लिखते हैं mu naught I one I two divided by, इसको हम लिखते हैं टू पाई आर, आर उनके बीच का डिस्टेंस है, आई वन आई टू उसके करंट है। और जब दो वायर हैं सेम डायरेक्शन में करंट जा रहा है तो उन दोनों का फोर्स अट्रैक्टिव होता है, अपोजिट डायरेक्शन में तो करंट आपका रिपल्सिव होता है। सो इसकी वजह से आपका यहाँ पे जो एफ नेट लिखा जाएगा वो आएगा आपका, इसकी वजह से जो फोर्स एफ वन होएगा। अगेन दोनों वायर में सेम डायरेक्शन में करंट है तो इसके ऊपर फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा, यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स है तो यहाँ पे फोर्स आपका बाहर की तरफ लगेगा, रिपल्सिव होएगा। नाउ इस केस में इसकी वजह से फोर्स आपका ज़ीरो होएगा और यहाँ पे इसकी वजह से फोर्स आपका ज़ीरो होएगा बिकॉज उनके बीच में एंगल आपका 90 डिग्री है। सो आपका जो एफ नेट आएगा, इसको हम एफ वन कह देते हैं, इसको एफ टू कह देते हैं। So that will be equal to F one minus F two, ये आपका नेट फोर्स की वैल्यू हो जाएगी। अब हमें बस इन दोनों की वजह से फोर्स लिख देना है यहाँ पे, राइट। सो यहाँ पे जो आपका एफ वन आएगा, अच्छा इसकी डायरेक्शन जो है, इसकी डायरेक्शन इधर माइनस आई कैप आएगी, प्लस आई कैप आएगी, बट हमें यहाँ पे सिर्फ मैग्नीट्यूड बताना है, डायरेक्शन के साथ नहीं बताना है, तो मैग्नीट्यूड ऐसे कैलकुलेट कर लेंगे, राइट। सो एफ वन की जो वैल्यू आएगी वो होएगी म्यू नॉट आई आई, इस वजह से हम वैल्यू इससे कैलकुलेट कर रहे हैं। अगेन यहाँ पे आप फोर्स पर यूनिट लेंथ है तो इसको फोर्स निकालने के लिए आप लेंथ से मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, एल ऊपर लेके जा सकते हैं, multiplied by L divided by two pi R, तो ये हो जाएगा two pi multiplied by L by two, because यहाँ पे आपका डिस्टेंस एल बाई टू है, माइनस इस एफ टू की जो वैल्यू लिखेंगे ये आएगा mu naught I I L divided by two pi. Now यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस आपका हो जाएगा थ्री एल बाई टू, क्योंकि यहाँ से डिस्टेंस एल बाई टू और ये एल है तो distance three L by two हो जाएगा। बस ये कैलकुलेट करके अपना आंसर आ जाएगा। सो इसमें से आपने mu naught I I common ले लिया और इनफैक्ट एक काम करते हैं, अच्छा टू इससे कैंसिल हो जाएगा, टू इससे कैंसिल हो जाएगा और एल यहाँ कैंसिल हो जाएगा। सो ये जो बचेगा अपना डिवाइडेड बाय पाई भी कॉमन ले लेते हैं, तो ये है म्यू नॉट आई आई, ये कॉमन आ गया, पाई आ गया, ये आपका वन बचा माइनस ये आएगा, यहाँ से टू कैंसिल हो गया, म्यू नॉट आई आई अंदर चला गया, एल कैंसिल हो गया, ये बचा वन बाय थ्री, है राइट। सो आपकी फाइनल वैल्यू हो गई two by three mu naught I capital I divided by pi, ये आपकी फोर्स की वैल्यू हो जाएगी। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं अपना option number C two mu naught I I divided by three pi, option number C would be the correct choice.